उत्तर भारत में श्रीत लहर का असर देखने को मिल रहा है ये बड़ी जानकारी आप तक पहुशा रहे हैं जोहापर पूरे उत्तर भारत में श्रीत लहर का असर देखने को मल रहा है दिल्ली अंसियार समित कई राज्यों वे कोहरा चाया हुआ है कोहरे के कारण विजिबिलि प्रभावत है चाहे वो हावाई सेवा हो या पर रेल सेवा हो हर कुछ पूरी तरीके से मित्ते सिर्ड्रायार knowing म लों परभाविद व iki जानकारियां तक कुछा रहे हैं जहां पर कई राज्यों गक्षाया वहा है डिलीएंसियार समय चाहरे राज्यों गना कोहरा चाया हुआ है पूरे उत्तर भारत में इसका असर देखने को मिल रहा है यह बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहा है जहां पर उत्तर भारत में श्रीत लहर का असर देखने को मिल रहा है यह तस्विर आप देख सकते हैं जहां पर पूरे उत्तर भारत में कोहर काशर देखने को मिल रहा दिल्ली से दूसरी तस्विर लखनाओ से तीसरी तस्विर गौालियर से और चोती तस्विर अयोधिया से जहां optim BT रहिए नज़र है क्ई हरै क्दा बहुत ज्यादा है अलाव का सहारा ले रहे हैं से traits क Background half काफी कम हैं और इसी ख़बर पर विजवान कारी के साथ हमारे साथ लखनउं से हमारे समवादता निकेतिवारी हमारे साथ जोड़ गए साथ सबसे पहले हमने अपने दर्शकों को तस्वीर भी दिखाए कि किस तरीके से लठनाव में घना कोहरा चाया हुआ है क्या कुछ पूरी पूरी जानकारी लगनाव को लेकर किस तरह की तस्वीरें देखने को मिल रही है इस वक्त बताएं अगर बात की जाए राजदानी लखनों की तो जो मौसम है वो लगतार अपनी करवड बदलता हुआ नजर आ रहा है सफेद जो चादर कोरे की वो पूरी तरह से चाही हुई साथ तरफ नजर आ रही हाला कि अगर दिन की बात की जाए दिन में जरूर जो पोरा है और चटता अगर बात की जाए तरह नोगों की मौत उच्ची है तो लगतार जो फटार नोगों की मौत उच्ची है अगर बात की जाए प्रशाशन की तो लेकर अडवाज जारी कर दी गई है कि जो जो समय सीमा है उनको तब्दिल किया गए दस बज़े से लेकर दुपएर तीन बज़े तक स्कूल संचालित किया जाए और यह भी का गया कि जी स्कूलों में ऑनलाइन पढ़ाने की विवस्ता है अगर उन स्कूलों में है तो आप बच्चों को स्कूल मना बुलाएं तो साफ तो पर कहने सब्सक्राइब और लगनों को अभी तरीके से प्रभावत नजर आ रही है कई लोग सड़क पे हाथसे के शिकार हो रहे हैं तो कई लोग घर में क्योंकि ठंड बहुत जादा होने की वज़ास से विजबिलिटी कम है तो लोग बाहर निकलते हैं तो यातायात विवस्ता घर में लोग अलव का ले रहे हैं अलव का लेका सहारा लेके सोते नजर आ रही या तो हीटर जला के सो रहे है या आग जलाके अंगी ठील तो और को्मिक कशनी किमिंट नं Tap यह авजड सब्सक्राइब करने कि मोत लोगनाल के यह संधार उड़ कृत है कि रात में आंगिठी जलाकर आपने कमरों में रख लेते हैं जिससे जुआ होता है और इसे जो कमरे में पूरी तरह से शून तक पहुंच जाता है तो यह है कि अकल कानपुर में देखने को मिले एक वैपारी ता जहां परिवार में बुज़ूर कमात्ता पिता थे उन्होंने कमरे में अंगिठी जलाकर रात में उसको रहते हैं जिसके वज़े से उनका दम घुड़ गया और ऐसे ही मैनपुरी में जो हाथसा देखने को मिला है तो लगतार जो घटना सामें निकल कर आ रही है कि लोग कहिना कि थंद से बचने के लिए अलाव और रिटर का साहरा ले अगर आप अंगिठी अलाव अगरा तो जिस समय तक आप उसका इस्तमाल कर रहे हैं उतने समय कि अपने घर के बहार रख दें आपकर प्रश्रासन के साथ साथ नेट्रॉक और परिवार भी आपसे यह अपेल करता है कि आप रात में सोते समय अंगिठी न जलाए या फिर ही तक चला है और कमरे खोल कर जला है कमरे बंद करके आप हीटर या अंगिठी का इस्तमालना करें से ऑक्सेजन की कमी होती है और दम घूटने जैसे परिशानी सामने आ सकती है और यह मौत का जो सबब है वह बंता जा रहा है आनिके लोटों कि आपके पास महाविर राना हमार पासी की जबता बात है कि जो खड़ाकी के ठंड़ हो लगता रही है और दिन में थोड़ा सा आसार मिल रहे हैं मगर फिर बीजों में अभी भी आग लगी हुए कई जंगल ऐसे जो अभी धूदू करके जल रहे हैं उनके कारण जो धुए वह थोड़ा दिकत कर रहा है यहा अगर चोटे से जुखाम भुखार खासी इस तरह के जो तरह कि मौसम पूरी तरह से चेंज नहीं हो पा रहा है जिस तरह से पहले से चल रहा था क्योंकि बीच में थोड़ा परबारी हुए हैं कि सब्सक्राइब असार मिलेते मगर उसके बाद दोबार से वही कड़ाकी कि जारो जारी हो गए हैं सुबह साम की थंड लगातार जारी है अगर बता दूंक यहां पर स्कूल लगातार चल रहे हैं स्कूलों को त्टैम भी थ्ज़ुड़ा चेज किया गए उसकी त्येया जिख रहा है जो पूरा इलाका जो हमारा पहाड़ी इलाका है समय ठंड से ठु जो बागवानी किसे समंधित हो गए वह भी काफी नाखुस है क्योंकि पर बारी नहों के कारण इस बार जुए बागवानी पर काफी असर पढ़ने वाला है जी दिब्या ठीक है सेहत के साथ कहीं न कहीं खेती पर भी इसका असर देखने को मिल रहा है लौटोंगे महवेर आते हुए उत्तर भारत में जिस तरीके से श्रीत लहर का असर है ग्वालियर में कितना असर देखने को मिल रहा है क्या कुछ पूरी जानकारी है ग्वालियर को लेकर आपके पास बताइए जी दिब्बे बतादें आपको कल चौविस गंटे का मौसम रहा है वहां कल मतप्र कर पहुए ख्याने के इस तरफिक को भार्वी को सुप सीट से छलनी पडे लहीं हो चुकि कि इस बार मत्रदेश में जो 20 साल का रिकॉर्ड है वो टूटा है कि जो सब्सक्राइब बढ़ लोगों यह काफी परिशान का सामना करना पड़ ला यह ते और अभी दस बज़ रहे हैं यह जो ठटन वाली ठंडे सर दबाएं वो लगाता जारी है और सूरज निकलने का नाम नहीं लिए रहा है विकास वहां पर प्रशासन की तरफ से किस तरह की विवस्था की गई है क्योंकि ठंड बहुत जादा है जी बता दें आपको की प्रशासन की तरफ से पूरी उनको रहन बसेरि में रात में प्रशासन की तरफ से घाड़ीयं घुम ती जिलादकारियों की कुई बहुता हूँ ना आए अगर सूंता हूँ नहीं रहता है तो उनको रहनम सेरियों में इस तरह की तस्विरे देखने को मिल रही क्यों कि उत्तर भारत में जिस तरीके से श्रीत लहर का असर है कही न कहीं चंडी गड़ में भी बहुत जादा ठंड है किस तरह की तस्वीर है क्या कुछ जानकारी चंडी गड़ को लेकर पताईए जी दिप्या देखिए आप मेरे पीछे भी देख सकते हैं कि कितना घना कोहरा यहाँ पर इस वक्त चाया हुआ है कड़ाके की ठंड और शीत लहर यहाँ पर इस वक्त पढ़ रही है तापमान में भी बहुत जादा गिरावट दर्च की गई है और मौसम विभाग की तरफ से दो दिनों के लिए औरेंज अलर्ट जारी किया गया है और मौसम विभाग का पूर्वानुमान है इस अपते बारिश नहीं होगी और इसी तरीके से कड़ाके की ठंड और शीत लहर लोगों को जेलनी पढ़ सकती है जिस तरीके का मौसम यहाँ पर दिव्या बना हुआ है उसके मदे नजर जो शिक्षा विभाग है चंडिगड प्रसाशन की तरफ से यहाँ पर स्कूली बच्चों की चुटियों को भी बढ़ा दिया गया है अब चंडिगड में पहली से पांच्यू कक्षा तक की चुटियां कक्षा तक की कक्षाएं जो है अब 29 जनवरी से लगेगी हालांकि 25 जनवरी तक यह चुटियों है लेकिन 26 जनवरी को गंतंत्र दिवस होने के चलते और शनिवार और रभिवार की चुटियों होने के है लेकिन अगर स्कूली अध्यापक चाहे तो वो बुला सकते हैं बच्चों को अगर बहुत जरूरी हो अन्यता ओनलाइन क्लासिस ली जाएगी अगर स्कूल में बच्चों को पुलाया जाता है छटी कक्षा से उपरी बच्चों को तो जो स्कूल है साड़े-9 बजे से खूश को चनरबाद करें टो हर्याना में इस वक्त कडाके Кठंड पढ़ रही है और हरी दर की तरप से भी जो चुश करकार कि आज कि अगर बात करें तो हर्याना में स्कूल आज से खूल रहे है जे तो ऐसे में जो स्कूल है वो साड़े नौ बज़े से खुलेंगे और साड़े तीन बज़े चुटिया हो जाएगी क्योंकि कडाके कि ठंड लगातार यहां पर पढ़ रही है और मौसम विभाग का कहना है इससे फिलाल एक हपते तक किसी तरीके की निज़ात नहीं मिलेगी जी दिव्या कि यहां पर देखिए जो नैशनल हाइवेस हैं वहां पर भी बहुत जादा दुरगटनाओं के जो मामले हैं वो सामने आ रहे हैं और इस वक्त जिस तरीके से सभी को अपने कामकाच और दफ्तर के लिए निकलना होता है तो कही ना कहीं कोहरी की वज़े से जो दुरगटना हैं वो बहुत जादा बढ़ गई है क्योंकि विजिबिल्टी 50 मिटर से लेकर 200 मिटर के करीब ही यहां पर दर्च की जा रही और सुबह की वक्त की अगर बात करें तो जीरो विजिबिल्टी यहां पर देखी जाती है हालांकि इसका जो असर है वो उडानों पर भी पढ़ा जो विजिबिल्टी कम होने के चलते हैं यहां पर जो दुरगटनाएं हैं वो भी बहुत जादा बढ़ गई हैं जी जी इसका कहीं न कहीं दुरगटनाएं बहुत जादा बढ़ गई है प्रशासन की तरफ से लोगों से अपील की जा रही है कि आप घर से बाहर तभी निकल कि ठंड बहुत जादा है शुक्रिया आप सभी लोगों का हमारे साथ जोड़ने के लिए और तमाम जानकारी साझा करने के लिए